My friends, welcome to my channel gardening at home. और आज मैं आप लोगों से बिल्कुल शेयर करने वाली हूँ अपने कुछ winterplants की shopping. तो बहुत ही प्यारे प्यारे से हमारे winterplants हमारे लोकल नर्सरी में आ चुके हैं और बिल्कुल आप उन्हें परचेस करके अपने गार्डन को और भी खूबसूरत बना सकते हैं। और ये देख रहे हैं हमारे मैरीगोल्ड बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं, बहुत ही बिग बिग साइज़ के हमारे फ्लावर खिले हुए हैं। और एक वैरायटी ये देखिए, ये हमारा वैनिला मैरीगोल्ड है, वाइट मैरीगोल्ड भी बहुत लोग इसे कहते हैं। तो इनमें भी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, बहुत ही अच्छे से बर्ड्स वगैरह बने हुए हैं। तो चलिए अब इसी के साथ आप लोगों से शेयर करती हूँ अपने कुछ winterplants की shopping. तो winterplants में सबसे पहले जो मैंने shopping की है बहुत सारे बहुत ही खूबसूरत से रोज़ेस की। तो रोज़ेस की इस समय भरमार है नर्सरी में और बहुत ही सुंदर सुंदर से कलर्स में और वैरायटीज़ में बिल्कुल अवेलेबल हैं। तो अगर आप लोग भी अपने रोज़ेस के कलेक्शन को बढ़ाना चाहते हैं तो ये बेस्ट टाइम है रोज़ को ऐड करने का। देख रहे हैं आप, ये जो हमारा रोज़ है बहुत ही खूबसूरत सा कलर है, ये पिंक कलर में बहुत ही प्यारा कलर है, थोड़ा पीचेस एंड पिंकिश कलर है ये। तो लगभग मैंने छः या सात प्लांट गुलाब के लिए हुए हैं। और नेक्स्ट देखिए ये एक जो प्लांट है बहुत ही प्यारा सा फ्लावर खिला है हमारा पर्पल कलर का, बहुत ही प्यारा कलर है। इसके साथ जो नेक्स्ट है ये देखिए मरून कलर में। तो आप जब भी लें तो थोड़ा हेल्दी प्लांट लें और उनमें बर्ड्स जो हैं वो काफ़ी अच्छे से क्वांटिटी में होने चाहिए। तो ये देखिए ये अभी खिला भी नहीं है, डार्क मैरून कलर का ये प्लांट है हमारा रोज़ का। इसके बाद जो मैंने लिया हुआ है ये देखिए एक ये लिया हुआ है रोज़ जो बिल्कुल येलो एंड पिंक शेड में है। ये मेरे पास पहले से भी है आ, मेरे गार्डन में, पर ये मैंने एक प्लांट और भी लिया हुआ है क्योंकि ये जो शेड है ना वो मेरा फेवरेट है, बहुत ही खूबसूरत कलर लगता है ये मुझे। तो ये लगभग ये मैंने लिया है। और ये एक देखिए ये रेड पे मैंने फ्लावर लिए हैं रोज़ की, बहुत ही प्यारा कलर ये भी है। तो आपका कौन सा फेवरेट कलर है रोज़ का ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, तो रोज़ के प्लांट जब भी हम बाय करते हैं तो उनमें कलर के लिए, कलर, कलर सिलेक्शन के लिए हमें थोड़े फ्लावर खिले हुए ही लेना पड़ता है, या फिर आप इस तरीके से थोड़े जिसमें बर्ड्स थोड़े खिले हों, जिसमें आपको कलर पता चल रहा हो, ऐसे प्लांट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये मैंने कुछ रोज़ लिए हैं और साथ में ये मैंने एक देसी वैरायटी वाला रोज़ लिया हुआ है। ये देखिए इसमें जो एरोमा होती है ना बहुत ही अमेजिंग होती है और बहुत ही खूबसूरत होता है। मेरे पास ये देसी वैरायटी वाले जो रोज़ हैं वो पहले से हैं, पर मैंने उसे अपने प्लांटर में लगाया हुआ है और ये मैंने अपने बैकयार्ड गार्डन के लिए, लिए लिया हुआ है, जो बिल्कुल मैं इसे ज़मीन में लगाऊँगी, जिससे इसकी जो ग्रोथ है वो और भी अच्छी होगी और ये और भी अच्छी हमें फ्लावरिंग देगा। तो ये मैंने लिया हुआ है देसी वैरायटी वाला रोज़।
इसके बाद जो नेक्स्ट प्लांट मैंने लिया हुआ है, ये देखिए, ये मेरे पास लैंड लोटस पहले से भी था, एक और मैंने लिया हुआ है लैंड लोटस, तो ये भी मैंने प्लांट लिया हुआ है लैंड लोटस का। बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और काफ़ी बिग साइज़ में भी है। और आप इसमें देख रहे हैं रूट्स भी काफ़ी अच्छे से डेवलप हैं। तो ये मैंने लिया हुआ है, तो ज़मीन में इसे लगाने से ये और भी अच्छी फ्लावरिंग करेगा। ये लैंड लोटस मैंने लिया हुआ है। इसके बाद जो winterplant में नंबर आता है वो है हमारे साल्विया का। साल्विया बहुत ही अच्छा कलर ऑप्शन है ऐड करने के लिए आपके गार्डन में। तो बिल्कुल अगर आप कलर्स ऐड करना चाहते हैं अपने गार्डन में तो बेस्ट ऑप्शन है। और इस समय बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल है साल्विया। सिर्फ रेड वाले ज़्यादा मिलते हैं, पर इस समय देख रहे हैं आप नर्सरी में काफ़ी सारे कलर्स हैं। ये देखिए रेड है, थोड़ा ऑरेंज शेड में है, और ये देखिए रेड एंड वाइट शेड में बहुत ही खूबसूरत सा साल्विया। और ये हमारा पर्पल कलर, और ये भी बहुत ही खूबसूरत सा कलर है आ, बिल्कुल। तो येलो कलर मुझे नहीं मिला, पिछली बार मेरे पास येलो कलर में भी था। तो ये मैंने कुछ साल्विया के प्लांट लिए हुए हैं। इसके बाद जो मैंने लिया हुआ है कुछ बिगोनिया के प्लांट लिए हुए हैं। देखिए जो पिंक एंड वाइट शेड में है, ये देखिए। और इसके बाद मैंने जो लिए हैं ये छोटी छोटी सी सीडलिंग्स ली हुई है स्ट्रॉबेरी की। तो बिल्कुल अगर आप स्ट्रॉबेरी वगैरह लगाना चाहते हैं अपने गार्डन में तो इस तरीके से छोटे छोटे पौधे जो हैं वो इस समय बेस्ट ऑप्शन है, नर्सरी में अवेलेबल हैं। तो ये मैंने लिया हुआ है, देखिए। और इन्होंने जो ये जिसमें लगाया हुआ है ना ये सीडलिंग, ये सीडलिंग करने के लिए आते हुए हैं, छोटे छोटे से गोल गोल से पैक होते हैं बिल्कुल कागज़ के। और उसको जब आप बिल्कुल इसमें ये जो कोकोपीट है वो भरा हुआ होता है इस कागज़ में, बहुत ही छोटे साइज़ में होते हैं, इतने छोटे छोटे से साइज़ में होते हैं। और जब आप उसमें पानी डालते हैं तो वो फूल के इस तरीके से डबल साइज़ में हो जाते हैं। और ये सीडलिंग करने के लिए बहुत ही अच्छे ऑप्शंस होते हैं। तो अगर आपको लोकल एरिया में आपके ये मिले तो आप भी इस तरीके से ले सकते हैं सीडलिंग करने के लिए। तो ये देखिए ये स्ट्रॉबेरी के प्लांट इन्होंने इसी में लगाए हुए हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा और हेल्दी प्लांट है। तो लगभग 10-12 प्लांट मैंने इस तरीके से है, बिल्कुल स्ट्रॉबेरी के लिए हुए हैं। तो ये कुछ मेरी शॉपिंग है। इसके बाद मैंने कुछ छोटे छोटे से सैपलिंग्स लिए हुए हैं प्लांट के। देखिए ये हमारे कुछ पिटूनिया के प्लांट हैं। मेरी जो सीडलिंग है वो अभी बहुत ही छोटी छोटी है, तो कुछ इस तरीके से हैंगिंग बास्केट में लगाने के लिए मैंने ये पिटूनियाज के प्लांट लिए हैं। और इसके बाद ये मल्टी पेटल वाला अपराजिता ये भी मुझे मिल गया, तो ये मैंने लिया हुआ है।
ये पेरेनियल प्लांट है और हमेशा आपके पास रहता है। और कुछ गुलदाउदी इस तरीके से मैंने लिए हुए हैं, हाइट में छोटे छोटे हैं, इनको अच्छे से ट्रीट किया जा सकता है। तो ये कुछ मैंने अपने विंटर की प्लांट्स की शॉपिंग की है। पिटूनियाज लगभग आठ दस लिए हैं और ये हमारी गुलदाउदी भी आठ दस पीस है और ये अपराजिता का एक प्लांट है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को भी मेरी ये winter plants की शॉपिंग ज़रूर पसंद आई होगी और आप लोग भी इस समय winter plants की शॉपिंग कर रहे होंगे। और भी बहुत सारे छोटे छोटे से सीडलिंग प्लांट्स आए हुए हैं, पर मेरे पास ऑलरेडी मैंने बहुत सारे प्लांट्स की सीडलिंग की हुई है, तो अभी मैंने उन्हें नहीं लिया है क्योंकि मैं बिल्कुल अभी अपने ही प्लांट्स को बिल्कुल जो मैंने बाय सीड ग्रो किए हैं उनको लगा रही हूँ। जो प्लांट मैंने बाय सीड नहीं ग्रो किए हैं उन्हीं प्लांट को मैंने परचेस किया है। तो आप लोग भी इस समय नर्सरी जाइए, वहाँ पे बहुत सारे प्लांट्स अवेलेबल हैं और बिल्कुल बहुत ही अच्छे कलेक्शन आए हुए हैं। बिल्कुल सीडलिंग प्लांट के छोटे छोटे जो हमारे बेबी प्लांट रेडी हुए हैं विंटर के, वो भी आपको इस समय मिल जाएंगे। कुछ दिनों बाद बेबी प्लांट नहीं मिलेंगे, तो बेबी प्लांट भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन और हेल्दी ऑप्शन होता है और बहुत ही चीप ऑप्शन होता है। बिल्कुल कम रेट में आपको बहुत सारे प्लांट्स इस तरीके से छोटे छोटे प्लांट्स मिल जाते हैं। तो आप लोग इससे बिल्कुल अपने गार्डन में शामिल करिए। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आप लोगों से लेती हूँ विदा, फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching and happy gardening to all of you friends. Bye.